तो अधाइब गूट मॉर्निंग स्टुडेंट्स मैंने आप लोग लिए एक्साइज 1.3 के कुछ कॉश्चन करा थे और कुछ आप लोग लिए मैंने होंबर्क में देती है ठीक है तो जो मैं आप लोग लिए कॉश्चन सॉल कराता हूं वह आप लोग फियर कॉपी में नोट किया करा हूं जो हमबर्क में देता हूं वह आप रप कॉपी या हमबर कॉपी में लिए ठीक है अब अपन आते हैं एक्साइज 1.4 पर ठीक है तो एक्साइज 1.4 में अल्ली टू कॉश्चन से जैसे को अपनको नम्मर लाइन पर रिप्रेजेंट करना है और कैसे सबसे पहले अपन एक लाइन खीजते हैं ठीक है तो कैसे करेंगी तो देखें कि सबसे पहले अपन एक लाइन खीज़ते हैं ठीक है तो स्टाइट कहां से हो अपना 3 से ठीक है 3 के बात क्या आता है 4 तो यहां पर आपन 3 लिखेंगे और यहां पर क्या लिखेंगे 4 ठीक है यहां क्या लिख दिया 3 और यहां क्या लिख दिया 4 ठीक है आपनको कहां तक जाना है 0.7 ठीक है यहां क्या लखा हुआ है 7 तो 7 तक नहीं जाएंगे पर कहां तक जाएंगे 8 तक तो यहां लखेंगे 3.1 3.2 3.3 3.4 3.5 3.6 3.7 और 3.8 ठीक है यह अपन नहीं आप लखाई था या 4 ठीक है तो 3 और 4 के बीच में अपन कहां था तक है 3.8 तक अगर 7 यहां लखा रहता है तो कहां तक जाना पड़ता है 8 ठीक है अब अपन इंदोनों नंबर का यूज़ करेंगे नेक्स्ट के लिए ठीक है तो अपन एक नेक्स्ट नम्मर लाइंड रो करेंगे ठीक है तो यहां पर क्या लखा जाएगा 3.3.7 ठीक है और यहां पर 3.8 ठीक है अब क्या करेंगे अपन यहां क्या 3.71 3.72 3.73 3.74 3.75 3.76 और 3.77 और यह यह लखाता वो तो लखाई रहे है ठीक है अहां तका अब 3.6 लखा हुआ तो 3.77 तक अब कौन से नमबर यूज करेंगे यह दोनों ठीक है अब अपन कहां तक जाएंगे 5 ठीक है इसमें अपन 6 तक नहीं जाएंगे क्योंकि यह लास्ट डिजेट है ठीक है इतना सब को समझ आ गया तो इसको आप लोग नोट कर सकते हैं ठीक है बागी मैं यहां पर सॉ ठीक है यह दोनों नमबर का यूज करेंगे ठीक है अब अपन कहां तक जाएंगे 5 तक तो यहां लगेंगे 3.761 3.762 3.763 3.764 और 3.765 ठीक है तो इसको अपने नमबर लाइन पर रिप्रेजेंट कर दिया 3.765 तो अपने यह क्या होगा रिप्रेजेंट ओन नमबर लाइन तो इसको अपने कितने स्टेप में कमड़िट किया 3 steps 1st 2nd and 3rd ठीक है अब आपको इसी टाइप का question नमबर लेकन उसे में 10 लगा हुआ है क्या लगा हुआ है 10 तो इसको अपन रिपीट करके लिख लेंगे यह आप हमबर्ग में करना बुक में दिया हुआ है आपको 4.26 डेस इसको आपका stress लगना है 4.2626 ठीक है यह आप हमबर्ग में करेंगे ठीक है इसी टाइप से अपनी exercise 1.4 कंप्लीट हो चुकी है तो आप लोग इटा फियर कॉपी कर लेंगे ना आप लोग आप कुछ दिन बाद में टेस्ट बना दू ठीक है थैंक यू